गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो हैपी मकर संक्रांति आप सभी को और हम लोग भी रेडी हो चुके हैं और थोड़ा निकले हैं ऐसे ही लोकल कहीं हैं ऐसे घूमने के लिए तो यह भी रेडी हो चुका है बिलकुल और इसको दिखा दो क्या पहना है आज इसने अपना बो वगेरा सब कुछ पहन रखा है यह और अपना जैकेट वगेरा सब पहन लिया है बट नीचे नहीं उतर रहा है अपने पापा के गोदी से तो आज सब लोग तयारी कर रहे होंगे कोई दही चुडा खा रहा होगा कोई मुंफली का चिक्की खा रहा होग तो हम लोग भी दही चुडा ही खाएंगे बाकी कोई चीज में बनाती नहीं हूँ बाहर से जो भी चिक्की विक्की जो रहता है या मुर्मुरे का लाई रहता है वो मैं खरीद लेती हूँ तो हम लोग थोड़ा सा निकले हैं ऐसे ही आउटिंग पे मौसम भी अच्छा खा पूरा कपड़ा पहन लिया है और ची खादी दूप निकली है पीछे चले कि तरफ तो हम लोग अभी तो अभी तो दिन के साड़े ग्यारा बारह बजए की आसपास का टाइम है अभी क्योंकि काम करते करते इतना टाइम तो बीथी जाता है कि यहाँ काफी सारे पेड है यहां कुछ पेडों की फूजा भी होती है फूजा भी करते हैं यहाँ पर नमस्ते आंकल जी कि यहां स्टाफ लोग अपना काम कर रहे हैं और यह सोसाइटी के पीछे का बैक्यार्ड है तो मैक्सिमम टाइम में इसको यहीं लेकर आती हूं क्योंकि बहुत ओपन स्पेस है यहां पर गाणियां भी नहीं चलती बच्चे यहां खेलते हैं और अख करने के लिए भी अच्छा है और इधर से पीछे संसेट भी बड़ा अच्छा दिखाई देता है शाम के टाइम पे और अंदर सारे गाडन है ज्यादा तरावले के पेड़ लगे हुए हैं हाई भाबी हैपी मकर संक्रांती है तौह यहां साउथ में जैसे हम लोगों का मकर शंक्रामती होता है वरे से यहां की लोगव का फोंगल फोता हैं लोगों ने रंगोली बनाया हुआ हैं और और अंगर के टाइम यहां पर लोडी कि गई थी काफी आजवाघ्र जलाये गया था राख भी आपको दिख रहोगा वहाँ पिए यहां सुबह मैं तो मॉर्निंग के टाइम नहीं आ पाई थी यहां आग भी जलाया गया था मैं तो मॉर्निंग में एविलेबल नहीं थी पर जो लोग भी उस वक्त मॉर्निंग में वहां शामिल थे हैं मैं उनके कुछ फोटोज और वीडियोज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जो आप भी आगे देखिए हानने है अपे अपे अपीछा बहुत है और यह पीछे का रिया है जास्ट हमारे ब्लॉक के पीछे का काफी शान्त लगता है इसको मज़ा आ रहा है अभी यहां पर क्या हो गया हाँ ठीक पता नहीं कौन सा लाइंग्वेज है क्या हुआ हाँ वहां पर बैंचेज लगे हुए यहां भी एक सर्कल बना हुआ जिससे यहां भी लोग वाक करते हैं बैंच भी लगा हुआ है बैठने का भी है यह अंदर पूरा आवले का है अब दीरे दीरे वह स्प्रिंग सीजन भी पजड़ वाला मौसम भी आ रहा तो अभी सारे पत्ते गिर गया है इसके इस तरह से सर्कल बना हुआ है यहां पर आप काफी सारे फिर से सब नए नए पौधे फूल के लगेंगे यहां पर आज का वीडियो मैं अभी यहीं पर स्टॉप करती हूं तो आप लोग भी अच्छे से अपना यह तेवहार मनाईए आप भी मकर संक्रांती लोहडी पोंगल वन्स अगें सभी को तो तब तक के लिए ब करता है